बच्चो रॉबर्ट हुक ने कोशिकाओं के बारे में बताया कि कोशिकाओं मधु मक्की के छाते के समान दिखती हैं तो इसे देखने के लिए हमारे पास एक माचीस की का बॉक्स है इस माचीस की बॉक्स की तीलियों को देखने से पहले हम पानी में एक घंटे के लिए इसको डुबा कर रखना है हम कुछ माचीस की तीलियों को पानी में भिगो कर रखेंगे कम से कम एक घंटे के लिए बच्चों हमने यहाँ पर माचीस की तीलियों को पहले से एक घंटे से भीगा कर रखा हुआ है अब इन माचीस की तीलियों की जो कौर्क है उसका बहुत बारिक सेक्शन कटिंग करेंगे सेक्शन कटिंग आप सबको आता है कैसे करना है हम इस माचीस की तीली को स्लाइड में बराबर रखकर तेज धारदर ब्लेड की सहता से बहुत बारिक सेक्शन काटेंगे चुँकि हमको बारिक सेक्शन का सेलेक्शन करना होगा तो हम 8-10 स्लाइड काट लेंगे ताकि हम उसमें से सबसे बारिक को और सेलेक्ट करेके माईक्रोस्कोप में लगाके देखें पह्त ज्यादा बारिक सेक्षन कटिंग कीया है इसको आप सेलेक्ट करेंगे ताकि यह सूखे ना जैसा मैंने यहां पेक ली लिया है इस लाइट की कटे और उसे हम कवर स्लिप से प्रेस करेंगे यह कवर स्लिप ऐसे लगा है ताकि इसमें एर बबल ना आए और बहुत स्मूथली इसे प्रेस करेंगे और स्लाइट की चारोड जितना भी एक्स्ट्रा है सारा कुछ साफ कर देंगे अब जो हमारे यह स्लाइट है इस लाइट को हम माइक्रोस्कोप में सेट करके देखते हैं कि यह दिखता क्या है और कैसे दिखता है बचों जैसा भी हमको दिख रहा है यहाँ पर जैसा रॉबर्ट हूप ने बताया था सेम वैसा ही कोशिका चोटे-चोटे कोस्टरक नुमा सतन रचना में है जो बिलकुल मधुमक्की के चाते के समान दिखती है झाल के झाल की है झाल कोशिके दिखती है